हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 12 जून 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इम्पोर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड इन्फॉर्मेशन होगी वो सारी इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे भारत में अलग-अलग राज्यों में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं उसको लेकर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने एक एडवाइजरी इशू करी है वेरियस स्टेट को। और इसके अलावा आपको जानकारी दे दूँ क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है स्टेट गवर्नमेंट की। दूसरा पुलिस जो है ये बेसिकली आती है किसके अंदर, स्टेट सब्जेक्ट के अंदर। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर शेड्यूल में सेवन शेड्यूल में अगर आप देखें सब्जेक्ट को डिवाइड किया जाता है यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट या फिर रेजिडुअरी पावर जो किसी भी लिस्ट के अंदर नहीं है। तो स्टेट लिस्ट के अंदर आती है लॉ एंड ऑर्डर और बेसिकली पुलिस का जो काम है वो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। रिसेंट में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं और उन्हीं प्रोटेस्ट को ध्यान में रखते हुए ministry of home, home affair ने कहा है कि आने वाले टाइम में ये प्रोटेस्ट का जो मेन टारगेट हो सकता है वो टारगेट हो सकती है पुलिस फोर्सेज। तो इसको लेकर यहाँ पर एडवाइजरी रिलीज़ करी गई कि जो प्रॉपर एक तरीके से हेलमेट्स या प्रॉपर जो इक्विपमेंट होते हैं वो पुलिस को दी जाएं ताकि किसी भी तरह की, की जो कैजुअलिटीज या इस तरह की जो इंसिडेंट वो ना हो, इसको लेकर इंडिकेशन किया गया है। इसके अलावा अगर आप देखें पर्टिकुलर कोई न्यूज़ नहीं है जो एग्ज़ाम से डायरेक्टली रिलेटेड है, पॉलिटिकल या फिर कुछ छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है जो अलग-अलग लेवल पर चलती रहती है। पॉलिटिकल, रिलीजन और कास्ट रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन हमारे डिस्कशन का कभी भी पार्ट न थी न रहेगी। इसके बाद पेज नंबर फाइव पे अगर हम बात करते हैं, एक पार्लियामेंट्री बिल को लेकर डिस्कशन यहाँ पर किया जा रहा है, ट्रैफिकिंग बिल जिसका पूरा नाम है। अगर यहाँ पर आप देखें टू थाउजेंड एटीन में एक बिल आया था, the trafficking of person prevention protection and rehabilitation bill two thousand eighteen. ये बिल बेसिकली लोकसभा से तो पास हो गया था बट ये राज्यसभा से पास नहीं हुआ था। कभी-कभी आप एक वर्ड सुनते हैं बिल और उसके बाद एक वर्ड सुनते हैं एक्ट, इन दोनों में अंतर क्या होता है? बिल से एक्ट में कानून, बिल क्या होता है, एक रो एक तरीके से ड्राफ्ट मान सकते हैं, और एक्ट क्या होता है जब एक कानून बनकर तैयार हो जाता है, लागू हो जाता है। यानी बिल से एक्ट का जो प्रोसीजर होता है इसको बोला जाता है पार्लियामेंट्री प्रोसीजर। और पार्लियामेंट में राज्यसभा, लोकसभा और प्रेसिडेंट दोनों तीनों इंक्लूड है। प्रेसिडेंट इसलिए क्योंकि जब तक उनके साइन नहीं होंगे तब तक जो है बिल को एक्ट के रूप में या पास हुआ हुआ नहीं माना जाता। अगर वो साइन करने से मना कर देते हैं तो डेफिनेटली वो एक्ट नहीं बन पाता है। इसी को लेकर वेरियस अगर आप देखेंगे इस तरह के जो क्राइम्स है उनके जो विक्टिम्स हैं उन्होंने वेरियस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से मिलकर रिक्वेस्ट करी है कि इस बिल को लेकर दो हज़ार अठारह में ये पास हुआ था लोकसभा से, राज्यसभा से अभी भी ये पास नहीं हुआ है, तो इस बिल को जो है राज्यसभा से पास किया जाए। और इसको लेकर ministry of women and child development का एक इम्पोर्टेंट रोल है। इसके अलावा ये काफ़ी लंबा वेट हो चुका है और इसके बाद हम देखते हैं कोविड नाइन्टीन या फिर माइग्रेंट वर्कर या फोर्सफुली या जो एक तरीके से लेबर या स्लेवरी, इस तरह की चीज़ें भी देखने को मिलती है। तो इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में इस बिल का पास होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है ताकि एक प्रॉपर कंपनसेशन मिले या उनको प्रॉपर रिहेबिलेशन करने की फैसिलिटी मिले। ये बिल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और आने वाले टाइम में आप देखेंगे पार्लियामेंट का जो सेशन होगा, मे बी मानसून सेशन के अंदर इस तरह के बिल के बारे में आप देखें ये राज्यसभा या अपर हाउस के अंदर भी प्रेजेंट किया जाएगा। इसके अलावा पेज नंबर छः पे कोई पर्टिकुलर न्यूज़ तो नहीं है एग्जाम रिलेटेड, लेकिन कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आप देखें, जैसे नागालैंड पुलिस ने थर्टी आर्मी पर्सनल के अगेंस्ट एक तरीके से केस फाइल किया है। आपको पता होगा दो हज़ार इक्कीस में एक इंसिडेंट हो गया था। बेसिकली इस इंसिडेंट में क्या था, आर्मी के twenty five, twenty one, sorry, twenty one para special force के अंदर नागालैंड की मोन डिस्ट्रिक्ट के अंदर तेरह सिविलियंस की डेथ हो गई थी और नागालैंड में उसके बाद काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ रही कि अफसपा को हटाया जाए armed forces special power act को लेकर। Armed forces special power act में प्रोविज़न ये होता है कि बेसिकली आर्म्ड फोर्सेस को स्पेशल राइट मिलते हैं कि वो या तो अगर आप देखेंगे कि डिटेन कर सकते हैं या सर्चिंग कर सकते हैं और इन स्पेशल सर्कमस्टेंसेज वो फायर भी कर सकते हैं, ये उनको इसी को लेकर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रोटेस्ट हुआ। उसके बाद नागालैंड सरकार, भारत सरकार, आर्मी, इन सब ने कोऑर्डिनेशन किया और ओवरऑल फाइनली जो रिजल्ट हुआ वो नागालैंड पुलिस ने थर्टी आर्मी पर्सनल के अगेंस्ट जो है वो बेसिकली केस दर्ज किया है। अब आप लोगों के लिए सवाल है, जब हम बात करते हैं armed forces special power act की, तो इस टाइम पे आज यानी 12 जून 2022 तक भारत में किन किन राज्यों के अंदर अफसपा यानी armed forces special power act लागू किया गया है और पिछले दो तीन सालों में किन किन राज्यों से अफसपा को हटाया गया, ये भी आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके अलावा कोई पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन नहीं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट हो। इसके बाद पेज नंबर एट पे अगर हम बात करेंगे तो दो इम्पोर्टेंट टॉपिक यहाँ पर डिस्कस किए गए। पहला, इंडिया और रशिया के बीच में एक रेडियो इक्विपमेंट को लेकर एक एग्रीमेंट हुआ है, इसको लेकर पढ़ेंगे। और इसके ठीक नीचे एक आर्टिकल है, रिसेंटली पाकिस्तान एफ ए टी एफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अंदर जो ग्रे लिस्टेड है उसको लेकर डिबेट जो हो रही है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इंडिया रशिया जो डील हुई है रेडियो इक्विपमेंट को लेकर, और बेसिकली आर टी एस जो रशिया की एजेंसी है इसकी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ thirty four set of instrument landing system को लेकर एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। और ये डील का टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर चल रहा है उस क्रिटिकल सिचुएशन में इस तरह के एग्रीमेंट की अपनी एक इम्पोर्टेंस है। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि रेडियो TECHNICAL सिस्टम जो कि रशिया का है और इन्होंने एग्रीमेंट किया है, कॉन्ट्रैक्ट किया है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया से। इसके अंदर इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम सेवन थ्री फोर जो है उसको मॉडर्नाइजेशन किया जाएगा भारत के ट्वेंटी फोर एयरपोर्ट्स के अंदर। इसके अलावा यूक्रेन और रशिया के बीच में कन्फ्लिक्ट के बाद भारत पर एक प्रेशर है, खासकर वेस्टर्न कंट्री जो प्रेशर क्रिएट कर रही है कि इंडिया को अपने डिपेंड DEFENCE डिपेंडेंस को रिड्यूस करना चाहिए। आज भी भारत अपनी DEFENCE इक्विपमेंट का या DEFENCE इंपोर्ट का लगभग 60% के आसपास रशिया पर डिपेंड करता है। इसी चीज़ को लेकर वेस्टर्न कंट्री चाहते हैं कि भारत को अपने DEFENCE को डाइवर्स करने की रिक्वायरमेंट। हालांकि बाद में भारत में मेक इन इंडिया या फिर लोकल वोकल फॉर लोकल इस तरह की चीज़ें भी आपको देखने को मिलेगी और ग्राउंड लेवल पर यानी हमारे इंडिया के अंदर ही DEFENCE इक्विपमेंट बनाया जाए, इसको लेकर भी वेरियस लेवल पर फोकस किया जा रहा है। इसके अलावा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर को एक तरीके से रिसीव हुआ है ये कॉन्ट्रैक्ट और उसी के बारे में जानकारी दी गई है। इस सिस्टम के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं तो नवंबर नवंबर के आसपास ये सिस्टम भारत के अंदर एक तरीके से शिप किया जाएगा और पेमेंट जो है इसकी ट्रांजैक्शन नेशनल करेंसीज के अंदर ही होगी। नेशनल करेंसीज में इंडियन रुपी और रशियन रूबल इनके बीच में ट्रांजैक्शन आपको देखने को मिलेगी, राइट। तो पर्टिकुलर यही एक छोटी सी लेकिन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा हम बात करते हैं एफ ए टी एफ के बारे में, financial action task force. Basically money laundering और टेरर फंडिंग को लेकर एक इंटर गवर्नमेंटल वॉचडॉग है जिसमें इंडिया भी एक मेंबर कंट्री है। इसके अंदर पाकिस्तान अब अभी क्या है, ग्रे लिस्ट के अंदर है। पाकिस्तान ये चाहता है कि भाई हमें ग्रे लिस्ट से हटाया जाए क्योंकि इकोनॉमिकली ख़राब असर पड़ता है। इन्वेस्टमेंट जो होता है उसमें एक इम्पोर्टेंट रोल होता है इन्वेस्ट एक तरीके से आपकी कंट्री की रैंकिंग किस तरीके से या दुनिया भर के इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने आपको किस तरीके से रेटिंग दी। अगर आपको टेररिज्म को लेकर रेटिंग दी गई है तो डेफिनेटली ये एक सीरियस इशू क्रिएट करता है। इसके अलावा डिप्लोमेट सोर्स ये बोल रहे हैं कि इस बार यूनाइटेड स्टेट और उनके अलाइज इस एक तरीके से सिग्निफिकेंट मोमेंटम शो कर सकते हैं और मे बी पाकिस्तान इस लिस्ट से बाहर हो सकता है। पाकिस्तान की को लेकर जो बेसिकली टारगेट दिए थे इस एजेंसीज ने, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने, वो काफ़ी हद तक पाकिस्तान ने कंप्लीट करे हैं एज़ पर जो उनका एक तरीके से रिक्वायरमेंट थी। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की मीटिंग होने वाली है जिसके अंदर पाकिस्तान को लेकर भी डिस्कशन किया जाएगा। पाकिस्तान में जो नई सरकार है, पाकिस्तान जो अभी शहबाज शरीफ प्रधानमंत्री बने और उसके बाद पूरी मिनिस्ट्री चेंज हुई है। उसके अलावा हिना रब्बानी खार जो पहले फॉरेन मिनिस्टर होती थी अब हैं वहाँ पर minister of state for foreign affair. इसके अलावा ग्रे लिस्टेड जो कंट्रीज़ है उनको, उनमें से अगर आप देखेंगे पाकिस्तान चाहता है कि उनको विड्रॉ किया जाए और जो एक लास्ट रिक्वेस्ट थी सत्ताईस पॉइंट थे उसमें छब्बीस के आसपास इन्होंने कंप्लीट कर दिए थे। यहाँ पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम थी कि जो लश्कर तैयबा के चीफ हाफिज़ सईद, इनको जेल में रखा गया। हालांकि किस तरह की जेल है ये अपने लेवल पर अलग है। हालांकि इसके अलावा यहाँ पर जो सिग्निफिकेंट इनके लिए एक डिप्लोमेटिक विक्ट्री बोल सकते हैं कि यूएस और उनकी फाइव आई, जिसमें यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, इनका ये कंट्री भी इनडायरेक्टली पाकिस्तान को बैक कर रही है और मे भी आने वाले टाइम में पाकिस्तान को इस लिस्ट से बाहर कर दिया जाए। और इसको लेकर पाकिस्तान के जो न्यू फॉरेन मिनिस्टर हैं बिलावल भुट्टो, इनको इनवाइट किया गया यूनाइटेड स्टेट के अंदर state secretary, secretary of state Antony Blinken के द्वारा कि आप आइए यहाँ पर बातचीत करिए। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें बताई गई कि हमने तीन सौ टेररिस्ट पकड़े हैं, इनकी प्रॉपर्टी को सेज किया, बहुत सारी चीज़ें, राइट। और इससे पहले दो हज़ार आठ से नाइन में, दो हज़ार बारह पंद्रह के अंदर ये मॉनिटरिंग लिस्ट के अंदर रहे हैं, फिर दो हज़ार अठारह में ग्रे लिस्ट में हुए हैं। तो यानी सत्ताईस में से छब्बीस टास्क इन्होंने कंप्लीट कर दिए थे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के। और जो लास्ट टास्क था हाफिज़ सईद और मसूद अजहर वाला, ये भी इन्होंने लगभग कंप्लीट कर दिया। तो मे बी पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटा दिया जाए दो हज़ार बाईस के अंदर। अगर ऐसा होता तो आने वाला जो नेक्स्ट सेशन होगा अक्टूबर के आसपास, वहाँ पर ये डिसीजन लिया जा सकता है। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर एट पर। पेज नंबर एट जो है वर्ल्ड अफेयर, यानी इस टाइम पे दुनिया में क्या चल रहा है उनको लेकर डिस्कस करता है। और सबसे पहले अगेन शांगरी-ला डायलॉग के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। शांगरी-ला डायलॉग एक तरीके से सिंगापुर के अंदर सिक्योरिटी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन या सिक्योरिटी रिलेटेड एक प्लेटफॉर्म है डिस्कशन का, और इसमें वेरियस पर्सपेक्टिव को डिस्कशन किया जाता है। फॉर एग्जांपल चाइना जो है वो थ्रीट है इंडो पैसिफिक सिक्योरिटी को, इस तरह की स्टेटमेंट है यूएस के जो DEFENCE मिनिस्टर है या सेक्रेटरी ऑफ DEFENCE ऑस्टिन के द्वारा स्टेटमेंट दी गई है। और ये बताया गया कि यूनाइटेड स्टेट की पॉलिसी चेंज नहीं हुई है, बट हम लोग मिलिट्री प्रोवोकेशन अगर ताइवान के अगेंस्ट होगा तो उसके अगेंस्ट हैं, राइट। रिसेंट में चाइना के DEFENCE मिनिस्टर उन्होंने स्टेटमेंट दी थी कि भाई अगर ज़रूरत पड़ी तो चाइना ताइवान के अगेंस्ट युद्ध भी शुरू, युद्ध शुरू करने से पीछे नहीं हटेगा। इसके अलावा ताइवान और चाइना जो है वो नाइनटीन फोर्टी नाइन के सिविल वार के बाद स्प्लिट हुए थे, लेकिन चाइना आज भी क्लेम करता है कि ये आइलैंड उनकी टेरिटरी है और इस तरह का रूल आउट नहीं किया कि हम लोग मिलिट्री का इस्तेमाल नहीं करेंगे, मिलिट्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यूएस ये चाहता है कि भाई हम लोग ये चाहते हैं कि पूरी तरीके से पीस, स्टेबिलिटी और जो स्टेटस क्वो उसको बरकरार रखा जाए, खासकर ताइवान स्ट्रेट को लेकर। इसके अलावा इंडो पैसिफिक की security and stability definitely disturb होती है जब आप इस तरह के स्टेप लेते हैं। और दोनों के बीच में अगर आप देखें यूएस और चाइना, इनके बीच में वेरियस इश्यूज़ हैं और अलग-अलग पॉइंट पर ये एक दूसरे को एक्यूज़ करते रहते हैं। तो डे टू डे वाली स्टोरी इनकी देखने को मिलेगी। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस के बीच में एक इंटरेस्टिंग सी और ख़राब सी इंडिकेशन हुई थी। पिछले साल अगर आप देखेंगे जब ओकस काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस इन दो कंट्रीज़ के डिप्लोमेटिक रिलेशन काफ़ी ख़राब हो गए थे और ऑस्ट्रेलिया पर एलिगेशन लगा कि भाई जो इन्होंने डील करी थी फ्रांस के साथ वो एकदम से इन्होंने कैंसिल करी और उसके बाद फ्रांस ने अपने एम्बेसडर को वहाँ से वापस बुला लिया था। सबमरीन को लेकर एक तरीके से इशू हुआ था, सबमरीन यानी पनडुब्बी, और इस डील को लेकर ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर जो उन्होंने कहा कि हम फ्रांस को कंपनसेट करेंगे और जो सबमरीन रिलेटेड इशू हुआ है उसको सॉर्ट आउट करेंगे कंपनसेशन के थ्रू, और आने वाले टाइम में फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के रिलेशन और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो इसको लेकर हम लोग एफर्ट्स करेंगे क्योंकि दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप देखेंगे सबमरीन डील जो फ्रांस के साथ हुई थी, बाद में यूएस और यूके के साथ जो डील वो हुई थी। इसके अलावा ये भी बताया गया कि ठीक है हमारे कुछ इश्यूज़ हैं, बट इसका मतलब ये नहीं कि हमारे स्ट्रेटजिक रिलेशनशिप जो है वो ख़राब कैटेगरी के अंदर है। इसके बाद दो कंट्री और न्यूज़ में है, वो है वेनेजुएला और ईरान। ये बेसिकली क्यों न्यूज़ में, उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। वेनेजुएला और ईरान दोनों इकोनॉमिक सैंक्शन फेस कर रहे हैं, यानी आर्थिक रूप से इनके ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है, खासकर यूनाइटेड स्टेट और वेस्टर्न अलाइज के द्वारा। ये दोनों कंट्रीज़ ने आपस में डील करी है। हालांकि दोनों ऑयल को लेकर काफ़ी पॉपुलर और दोनों ही इन्फ्लेशन और बहुत सारी चीज़ों के लिए काफ़ी पॉपुलर तो नहीं कहूँगा, लेकिन नेगेटिव टर्म में पॉपुलर है कि इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक काफ़ी हिट हुई है और दोनों कंट्रीज़ यूनाइटेड स्टेट के सैंक्शन को फेस कर रही है। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने एग्रीमेंट किया, निकोलस मेडुरो जो कि वेनेजुएला के लीडर हैं और प्रेसिडेंट हैं, इन्होंने 20 साल की एक, एक तरीके से डील करी है, एग्रीमेंट किया है और रिसेंट में रिपोर्ट्स आई है कि दोनों कंट्रीज़ बेसिकली एक दूसरे की मदद करेंगे और हाई लेवल का पॉलिटिकल और इकोनॉमिक डेलीगेशन बेसिकली यहाँ पर आया। यूनाइटेड स्टेट सैंक्शन की वजह से, ग्लोबल फूड प्राइस की वजह से और ईरान न्यूक्लियर डील के कोलैप्स होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम इस पूरे रीजन के अंदर है। इसके अलावा इन दोनों ने अपने एरियाज़ में, चाहे वो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री हो, मिलिट्री हो या इकोनॉमी में, दोनों अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करने को लेकर लगातार काम करेंगे। इस तरह की चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई है। अब हम बात करते हैं मैपिंग को लेकर। ईरान का मैप हमने दो तीन दिन पहले कवर किया था, अब बात कर रहे हैं यहाँ पर वेनेजुएला को लेकर। वेनेजुएला लेटिन अमेरिका या साउथ अमेरिका की एक इंपॉर्टेंट कंट्री है और मोस्टली कोलंबिया, गुयाना या फिर यहाँ पर अगर आप देखेंगे ब्राज़ील, इन कंट्री से अपनी बाउंड्री ये शेयर करती है। ये इसका एक तरीके से इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन है। इसके अलावा कई सारे कैरिबियन छोटी छोटी आइलैंड कंट्री यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इक्वेटर के ठीक ऊपर ये कंट्री है वेनेजुएला, राइट, और इसकी कैपिटल है कराकस करके। ये कुछ छोटी सी इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन। इसके बाद page number ten science and technology में अगर हम बात करेंगे तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में कोई ऐसी पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन नहीं है जो कि डायरेक्टली हम लोग डिस्कस कर पाएँ, लेकिन कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जैसे मंकी पॉक्स को लेकर एक स्टडी की जा रही है कि क्या सेक्सुअली ट्रांसमिट हो सकता है ये इन्फेक्शन, इसको लेकर एक केस स्टडी जो उसको ऑब्जर्व किया गया है। इसके अलावा अंटार्कटिका न्यूज़ में है और यहाँ पर माइक्रोप्लास्टिक माइक्रोप्लास्टिक का मतलब है प्लास्टिक पीस जो कि एक राइस के छोटे से ग्रेन से भी छोटे होते हैं और ये देखने को मिलते हैं अंटार्कटिका के अंदर, और ये ख़राब इंडिकेशन करता है ये कैसे प्लास्टिक पोल्यूशन जो है और ख़ासकर माइक्रो प्लास्टिक ये ख़तरनाक लेवल का होता है, क्योंकि ये जो जलीय जीव जिसको बोलते हैं इनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है और उनकी सर्वाइवल को लेकर एक तरीके से चैलेंज क्रिएट करता है। तो इसी को लेकर यहाँ पर कुछ ब्रीफ में बताया गया। इसके बाद पेज नंबर 11 पर अगर हम बात करेंगे तो इसमें दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंडिया के लिए वेस्टर्न एशियन कंट्री क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है, और सेकंड है क्रिप्टो एसेट को रेगुलेशन करने को लेकर सेबी के क्या कंसर्न है, राइट। ये मेन टॉपिक है, इनको डिस्कस करेंगे। इसके लेफ्ट हैंड साइड में बूस्टर डोज में जो मिक्स बूस्टर डोज उसको लेकर एक डिस्कशन किया गया है कि कोविड नाइन्टीन की बूस्टर डोज या तो कोई भी हो सकती है, कोवैक्सीन या कोविशील्ड। अगर आपने कोवैक्सीन लगवाई तो कोविशील्ड भी ले सकते हैं, कोविशील्ड लगवाई तो कोवैक्सीन भी ले सकते हैं, इसको लेकर डिस्कशन है। लेकिन मेन जो टॉपिक है वो है why are economic stakes high in West Asia. Western Asia के अंदर भारत के इकोनॉमिक स्टेक इतने हाई क्यों हैं। वेस्टर्न एशिया की जब हम बात करेंगे तो वेस्टर्न एशिया कौन सा रीजन होगा, ये वाला कंप्लीट, ये वाला जो रीजन है, यहाँ से अगर आप देखेंगे ये वाला रीजन आता है वेस्टर्न एशिया। इसको मिडिल ईस्ट ही बोलते हैं क्योंकि ये मिडिल ईस्ट मोस्टली बोला जाता है यूएस के कॉन्टेक्स्ट में, क्योंकि ये मिडल में भी है उनके और ईस्ट, आ, उनके ईस्ट में भी है, राइट। अब बात करते हैं इंडिया के लिए ये कंट्री क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है, और रिसेंट में जो कंट्रोवर्सी हुई उसके बाद कई सारी जो मुस्लिम कंट्री है या फिर वेस्टर्न एशियन कंट्री है वो थोड़ी नाराज़ हुई, और उन सब के बीच में एक एनालिसिस किया गया कि इंडिया और वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के बीच में किस तरीके के रिलेशन है। इसके अलावा यहाँ पर ये क्या कंट्रोवर्सी हुई क्या नहीं हुई उन सब चीज़ों के बारे में मैं नहीं जा रहा हूँ। हम बात कर रहे हैं कि गवर्नमेंट और भारत सरकार और वेस्टर्न एशिया के बीच में चाहे कल्चरल हो, इकोनॉमिक हो या अलग-अलग पर्सपेक्टिव से हमारा रिलेशन, चाहे वो मैरीटाइम गुड्स हो, एक्सचेंज ऑफ गुड्स हो, सर्विसेज हो, या फिर गल्फ रीजन के अंदर बड़ी संख्या में भारत के जो लोग काम करते हैं उसको लेकर हो, अलग अलग एरियाज़ के अंदर ट्रेड होता है। एक ट्रेड लिंकेज भी प्रोवाइड करता है ग्रीस, रोम और यूरोपियन कंट्रीज़ के बीच में, और स्पाइसेस से लेकर क्लोथ, सिल्क, इंडिगो इस तरह के प्रोडक्ट भी आपको एक ट्रेड का इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर आइटम्स देखने को मिलेंगे। ट्वेंटी सेंचुरी के मिडल तक रूपी यहाँ पर एज ए लीगल टेंडर भी काम करता था, क्योंकि ब्रिटिश कॉलोनी एरा के अंदर बहुत सारी कंट्री आती थी, तो लूज बेसिकली मॉनेटरी सिस्टम को वो यूज़ करते थे। इसके बाद ऑयल एक्सप्लोरेशन को लेकर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा। आज भी जो गल्फ़ कंट्रीज है वो मोस्टली ऑयल एनरिचमेंट को लेकर ही ऑयल रिच कंट्रीज है और क्रूड ऑयल सप्लाई के लिए पूरी दुनिया में मानी जाती है। अगर हम बात करते हैं वेस्टर्न एशियन कंट्री की, तो भारत का जो टोटल बायलैटरल ट्रेड है यानी द्विपक्षीय व्यापार है, उसमें छठे नंबर पर आता है वेस्टर्न एशिया और मर्चेंडाइज ट्रेड के अंदर कंट्रीब्यूट करता है क्रूड ऑयल के मामले में थ्री फोर्थ, यानी भारत जितना ऑयल परचेज करता है उसका थ्री फोर्थ जो है इन्हीं कंट्री से इंपोर्ट करता है। इसके अलावा जॉब्स और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ के पर्सपेक्टिव से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 89 लाख इंडियन जो है वहाँ पर काम करते हैं। इसके अलावा नॉन रेजिडेंट इंडियन यानी एन आर आई जो है भारत के अंदर नहीं रहते, इन कंट्रीज़ के अंदर रहते हैं, लेकिन वो इंडिया के सिटीजन हैं। ये 40 बिलियन डॉलर भारत में भेजते हैं और ये 55% जो टोटल रेमिटेंस है, यानी देश के अंदर 55% जो रेमिटेंस आती है उसका हिस्सा वेस्टर्न एशियन कंट्री में जो काम करने वाले लोग हैं वो इंडिकेट करते हैं। इसके अलावा यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ हमारा कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट ये हुआ है, जिसके अंदर हम लोग अपने बायलैटरल ट्रेड को बूस्टअप करने को लेकर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। इसके अलावा भारत अगर हम बात करते हैं, भारत अपनी इंपोर्ट का, ऑयल इंपोर्ट का 80% इंपोर्ट करता है और लेस देन वन फिफ्थ यानी केवल एक फिफ्थ हिस्सा ही हम लोग अपने यहाँ पर प्रोडक्शन कर पाते हैं, बाकी हम लोग इंपोर्ट करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो 2020-21 के अंदर एक एनालिसिस किया गया कि हम अपनी रिक्वायरमेंट का 60% से भी ज़्यादा ऑयल जो है वो गल्फ़ कंट्री से ख़रीदते हैं और इसमें सबसे बड़ा हिस्सेदारी है इराक की 22%, इसके बाद सऊदी अरेबिया की 18% और उसके बाद यूएई, कुवैत और ओमान, ये टॉप 10 कंट्रीज़ के अंदर आती है। जहां रशिया को लेकर डिबेट होती है, रशिया से हम लोग हमारा इंपोर्ट जो है वो 1% के आसपास है और आप इराक देखिए 22% हम लोग इंपोर्ट करते हैं। इसके अलावा भारत का जो लार्ज प्रोपोर्शन है रिफाइनरीज के मामले में, ये हिस्टोरिकली एक तरीके से वेस्टर्न एशिया द्वारा प्रीडोमिनेंट रहा है। अलग अलग टाइप्स के ऑयल्स हो सकते हैं, सल्फ़र रिच हो सकते हैं, हैवी सोर ग्रेड हो सकता है या फिर स्वेटर लो सल्फर हो सकता है। अलग अलग एनालिसिस किया, बहुत ज़्यादा TECHNICAL एनालिसिस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है कि इसमें क्या होगा क्या नहीं। इसके अलावा जी सी सी यानी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल की जो छः इंपॉर्टेंट कंट्री है, सऊदी अरेबिया, यूनाइटेड अरब अमीरात, बहरीन, ओमान, कुवैत और कतर, ये भारत के ट्रेड का एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा ट्रेड होता है यूएई के साथ, फिर होता है सऊदी अरेबिया के साथ इन वेस्टर्न एशियन कंट्री में, और अगर आप बात करेंगे इंडिया की tea, basmati rice, electrical equipment, apparel या जो कपड़े होते हैं बेसिकली मशीनरी, ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट आइटम्स है जो दोनों के बीच में ट्रेड होता है। इसके अलावा रिसेंट में यूनाइटेड अरब अमीरात और इंडिया ने comprehensive economic partnership agreement sign किया, जिसका एम है कि भारत और यूएई दोनों मिलकर हंड्रेड बिलियन डॉलर का ट्रेड करेंगे। भारत और यूएई दोनों अपने बायलैटरल ट्रेड को इंक्रीज़ करेंगे। और इसके अलावा भारत के जो प्रोडक्ट है 99% प्रोडक्ट को वहाँ पर ड्यूटी फ्री एक्सेस मिलेगी। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है। इसमें खासकर जो लेबर इंटेंसिव सेक्टर है, gems and jewellery, textile, leather, footwear, sports goods, plastic furniture, agriculture और वुड प्रोडक्ट, ये इंडिकेट करता है। इसके अलावा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की अगर हम बात करते हैं तो भारत अलग अलग कंट्री से इसको लेकर डिस्कशन कर रहा है। इसके बाद 89 लाख इंडियन जो है वहाँ पर गल्फ इकोनॉमीज़ के अंदर काम करते हैं। यूएई जिसमें सेवन अमीरात है। यूनाइटेड अरब अमीरात जो है, अमीरात बेसिकली एक स्टेट की तरह होता है। जैसे भारत में आप देखेंगे हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरला, नागालैंड, मणिपुर, ये जैसे राज्य है, इसी तरीके से वहाँ पर स्टेट है। लेकिन वहाँ थोड़ा सा अलग सीन होता है। जब भी यूनाइटेड एक वर्ड इस्तेमाल किया जाता है तो ये बेसिकली एक एग्रीमेंट तरह का होता है, लेकिन भारत में ऐसा नहीं, भारत में एग्रीमेंट्स नहीं है। तो यहाँ पर आप देखें Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Fujairah और रस अल खमिया, राइट, ये इंपॉर्टेंट इनके अमीरात है। दुबई, अबू धाबी और शारजा ये काफ़ी पॉपुलर है, ये काफ़ी बार आपने सुने भी होंगे। इसके अलावा 34 लाख इंडियन जो है वो यूएई के अंदर रहते हैं, 26 लाख सऊदी अरेबिया के अंदर, 10 लाख जो है वो कुवैत के अंदर। अगर आप इनको काउंट करेंगे तो काफ़ी बड़ी संख्या हो जाती है और वेरियस लेवल पर काम करते हैं अलग अलग एरियाज़ के अंदर, जिसमें मेडिकल सेक्टर है, इंडस्ट्री, फाइनेंस, प्रोफेशनल और अलग अलग एरियाज़ के अंदर ये फंक्शन करते हैं। रेमिटेंस का एक बड़ा हिस्सा जो है वो गल्फ़ कंट्री से इंडिया के अंदर ट्रांसफ़र होता है। इसके बाद जो टॉपिक है एफ ए क्यू के अंदर या फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन के अंदर, वो है सेबी का क्या कंसर्न है क्रिप्टो एसेट को लेकर। क्रिप्टो या वर्चुअल एसेट को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट होती है और UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन का भी वन ऑफ द फेवरेट ये टॉपिक रहा है। इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट कि सेबी यानी securities and exchange board of India, इसके क्या कंसर्न है। और इसको लेकर एक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सवाल हुआ था जब आपने रेटिंग एजेंसी वाला क्वेश्चन पढ़ा होगा UPSC 2022 में कि रेटिंग एजेंसीज किस एजेंसी के अंडर काम करेंगी, कौन रेगुलेट करता है, तो वो सेबी है, RBI नहीं है। इसके अलावा डिफ़िकल्टीज क्या है और अभी तक जो इसको लेकर क्रिप्टो करेंसीज को लेकर जो बिल है उसके क्या कंसर्न है। Securities and exchange board of India एक वॉचडॉग है जो रेगुलेट करती है सिक्योरिटीज़ और कमोडिटीज़ मार्केट को। आ, इसने रिपोर्ट अभी रिसेंट में parliamentary standing committee of on finance इसको लेकर कहीं ना कहीं जिसको लेड कर जयंत सिन्हा को और इनके बारे में अपना ओपिनियन रखा और इसी तरीके से रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने भी अपना अपने जो कंसर्न है क्रिप्टो करेंसी के आ, के लिए को लेकर वो भी इस कमेटी के सामने रखे। तो एग्जैक्टली सेबी ने क्या कहा कमेटी को? सेबी ने कहा कि भाई इनको रेगुलेट करने में प्रॉब्लम है, खासकर जब हम बात करते हैं क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज्ड डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं और ये बेसिकली कंप्यूटर नोड्स के through across the globe spread होते हैं। क्रिप्टो एसेट जो है वो बेसिकली एक अम्ब्रेला टर्म है जिसके अंदर वेरियस क्रिप्टो करेंसी जैसे बिटकॉइन, एथर इस तरह की करेंसी आती है। इसके अलावा ये नॉन करेंसी टोकन को एज ए यूटिलिटी टोकन की तरह भी इस्तेमाल करते हैं और ये सर्टेन यूटिलिटी प्रोवाइड करते हैं विद इन ए एक इकोसिस्टम के अंदर और नॉन फंजिबल टोकन जो हेल्प करता है establish ownership of unique items, right, ये कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है। इसके अलावा अंडरलाइंग टेक्नोलॉजी के बारे में बात करते हैं तो क्रिप्टो एसेट जो है लगभग सिमिलर है और डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर जो है वो उसको कंट्रोल नहीं किया जाता किसी की, किया जा सकता किसी वन एंटिटी के द्वारा। यहाँ पर I am not sure, I think 2022 में क्या नॉन फंजिबल टोकन इसको लेकर कोई क्वेश्चन हुआ है? ये अगर किसी ने क्वेश्चन देखा हो 2022 का पेपर तो आप नीचे कमेंट करना, मैं श्योर नहीं हूँ लेकिन मैंने इस तरह का क्वेश्चन शायद देखा है कि नॉन फंजिबल टोकन को लेकर भी UPSC ने 2022 में सवाल पूछा है। इसके अलावा सेबी ने क्या कहा है, अगर आप मीडिया रिपोर्ट्स की बात करते हैं, सेबी ने एलिबरेट किया है कि पॉसिबल नीड क्या हो सकती है डिफरेंट रेगुलेटर्स की जो डील करते हैं डिफरेंट एस्पेक्ट को क्रिप्टो एसेट मार्केट के अंदर। क्रिप्टो एक्सचेंज फॉर इंस्टेंस रिप्रेजेंट करती है इस तरह के एस्पेक्ट को, जैसे अगर हम बात करते हैं क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन को लेकर हो, और ये एनेबल करते हैं क्रिप्टो करेंसी को as a bridge to convert one nation official currency to another, right. ये एक्सचेंज इंडिकेट करते हैं, सजेस्ट करते हैं जो रेगुलेटरी प्रीव्यू के अंदर आ सकते हैं, जैसे RBI के अंदर कुछ प्रोविज़न है, नो योर कस्टमर है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग है, या combating of financing of terrorism norms है, इस तरह के इंडिकेशन करते हैं। और इसके अलावा सब्सक्राइबर और कस्टमर ऑफ जो क्रिप्टो एसेट होते हैं इनको लेकर भी कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेशन जो है वो दिए जा सकते हैं। For example consumer protection act of 2019।
इसके अलावा सजेशन दिया गया कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 2019 के अंदर एक पावर दी जाए ताकि सेफगार्ड हो। क्रिप्टो करेंसी जो है वो अभी लीगल है इलीगल, इसको लेकर डिबेट है, लेकिन अगर हम बात करते हैं सिक्योरिटीज़ कॉन्ट्रैक्ट्स एक्ट ऑफ 1956 जिसको एस सी आर ए भी बोला जाता है, कि इसके अंडर ये पार्ट नहीं है डेफिनेशन का। इम्पोर्टेंट क्या है, 2021 के अंदर एक रिपोर्ट आई थी कि सेबी को लेकर बोला गया कि इसको रेगुलेट करिए। इसके अलावा एक बिल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, crypto currency and regulation of official digital currency bill 2021, जो अभी तक मेटलाइज नहीं हुआ, यानी ओवरऑल फाइनल नहीं हुआ है। इसके अलावा crypto currency as a digital asset की जब हम बात करते हैं, ये भी अभी तक इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुआ है। और इसको लेकर भी 2022 का अगर आप बजट देखेंगे तब भारत के वित्त मंत्री ने स्टेटमेंट दिया था कि इस साल 2022 के अंत तक हम लोग अपनी खुद की financial sorry digital currency launch करने वाले हैं। इसके अलावा कई सारे और भी इश्यूज़ हैं, फॉर एग्जांपल ये लीगल है इलीगल है, इन सब के बीच में ये भी एक तरीके से बताया गया कि जो सेलिब्रिटीज़ है, जो आपने देखा होगा जब I think T twenty world cup चल रहा था तब बहुत सारे सेलिब्रिटी जो है क्रिप्टो करेंसी को लेकर डिज्नी हॉटस्टार पर अपनी एक तरीके से एडवर्टाइजमेंट कर रहे थे। ये वार्निंग दी गई कि अगर ऐसा कोई करता है और सेलिब्रिटीज़ के अगेंस्ट भी एक्शन लिया जा सकता है अगर इस तरह की चीज़ें जो ख़राब चीज़ें हैं। दूसरा जो कंसर्न है वो है डॉलराइजेशन ऑफ द इकोनॉमी। भारत ये नहीं चाहता है, और क्योंकि इंडिया के सॉवरेन सॉवरेन इंटरेस्ट के अगेंस्ट है कि हम अपनी करेंसी के बजाय डॉलराइजेशन करने की कोशिश करें, और crypto currency mostly dollar denominated denominated है, और अगर ऐसा होगा तो इंडियन करेंसी जो पहले से ही स्ट्रेस फेस कर रही है तो उसको लेकर और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होगी। इसके अलावा गवर्नमेंट का क्या स्टेंस इसको लेकर बदला है, ये अपने आप में एक सवाल है। लेकिन आप देखेंगे कि RBI हो या फिर सेबी हो, इनके अपने अपने कंसर्न है। लेकिन गवर्नमेंट ने जब आप देखेंगे, जब यूनियन बजट 2022 लॉन्च किया जा रहा था तब भारत के वित्त मंत्री ने इम्पोज किया था 30% टैक्स इनके ऊपर, कि ये क्वेश्चन लीगल है कि नहीं लीगल है ये अलग इशू है, लेकिन इम्पोर्टेंट है कि इनके ऊपर जो भी ट्रांजैक्शन होगी उस पर 30% टैक्स जो वो क्रिप्टो पे लगेगा। आने वाले टाइम में बहुत सारी प्रॉब्लम है इसको लेकर कि मान लेते हैं कि भाई आ, हम इसको एकदम से बैन कर देते हैं, और इसको बैन करना भी अपने आप में चैलेंज है क्योंकि मॉनेटरी सिस्टम को वीक कर सकता है, इलीगल ट्रेड होना शुरू हो सकता है, और ऑफिशियल स्क्रूटनी को ये बाईपास करने की एक बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इस चीज़ को लेकर काफ़ी प्रॉब्लम है क्रिप्टो को लेकर, इसको लीगलाइजेशन करने को लेकर, हमारे ऑफिशियल डिजिटल करेंसी को लॉन्च करने को लेकर, और RBI और सेबी के अपने कंसर्न है। ये बिल भी पेश किया गया, लेकिन ये कब पास होगा उसको लेकर भी डिफरेंसेस हो सकते हैं। फिलहाल the Hindu news analysis में इतना ही। धन्यवाद, जय हिंद।